भारत को लेने के देने पड़ गए, भारती अवाम भारती हकुमत के खिलाफ हो गई गुजिश्टा रोज कहीं दिनों से भारत की जानिब से कश्मीर पर जुर्मों सित्म किया जा रहा है जिस पर भारती अवाम कश्मीरियों के हक में सड़कों पर निकल आई और साथ में जो 370 कोईनों ने रद किया है उसको वापस लाया जाए कश्मीरी असमिता कश्मीरी सम्मान के लिए बहुत जरूरी है और इसलिए आज दिल्ली में दिल्ली के अवाम देश की अवाम कश्मीरों को यह बताने के लिए आई है कि आप लोग के साथ हम लोग खड़े हुए हैं आप अपना संग दर्श जारी रखी कश्मीर के हक में नई देली से रेली निकाली गई जिसमें भारी मिगदार में स्टूडेंट्स प्रोफेसर्स आम शहरी और सियासी लीडर भी शामिल थे रेली में कश्मीर के हक में नारे लगाए गए और दूसी तरफ भारती हकुमत का प्लीड स्या चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब हो सके आपकी जानिब से थोड़ी सी कोशिश करना एक बड़ा जहाद होगी इस मामले पर बारती अवाम क्या कहती है उनकी जबानी सुनिये देखे हम सब लोग आज यहाँ पर आएं हैं दिली युनिवरस्टी से मैं खूद हूँ इस बात को अपनी सरकार को बोलने के लिए कि जो उन्होंने दो दिम पहले हमारे हो मिनेस्टर अमिट शाजी ने पारलिमेंट के अंदर किया वो पूरी तरह से इलिगल था और अनकॉ कॉंस्टिटूशनल था और हम अपनी सरकार को यह याद दिलाने के लिए आएं कि हमारे देश के अंदर कॉंस्टिटूशन सुप्रीम है और बाकी सारे सरकारे वो सब उसके बाद आते हैं और 370 को जिस तरह से तोर मरोड के इन लोगों ने इलिगल तरीके से बिलकुल कहा क कि अब वो खतम हो गया है उसका कोई भी तरह से वो इंप्लिमेंट नहीं होगा और जम्मु एन कश्मीर को यूनियन टरेटरी बना दिया लदाग को से अला करके यूनियन टरेटरी बना दिया यह सब कुछ एक अर्बिटरी तरीके से किया गया है जो अन्कॉंस्टिटूश इसलिए सारे वहाँ पे जितने पिल्ग्रिम्स थे जितने ट्रावलर्स थे टूरिस्स थे उनको वापिस बुला लिया और कश्मीर को अज सीच के अंदर वहां रग दिया है कश्मीर के सारे ओपोजिशन नेताओं को हाउस अरेस्ट कर दिया है कर्फियू लगा दिया है और communication channels पूरी तरह से बंद है तो अब इस सरकार को ये कहना चाते हैं आप जिनके लिए फैसला रे रहे हैं आज आप उनी लोगों से बात नहीं करें वो stakeholder है लेकिन उनी को नहीं पता कि उनके लिए कितना बड़ा फैसला हो चुका है तो ये बिल्कुल साफ है कि हमारा सरकार कश्मीरियों से प्यार नहीं करता उनको कश्मीरियों से कोई लेना देना नहीं है उनको सिरफ और सिरफ एक जूट और आग लगाना देश के अंदर है वो ही कश्मीर के नाम पे वो लोग कर रहे हैं और हम जो सिटिजन्स है इस देश के अम अपनी सरकार को ये कहना चाते है कि बिल्कुल गलत है इस पूरे फैसले में आपके देश के नागरिक आपके साथ नहीं है आप इसको तुरंट ठीक करिए 370 को 351 को जो constitutional premises हैं इनको वैसे के वैसे वापिस से लाइए और कश्मीर के अंदर ये जो सीज का महौल है इसको बंद करिए जो हाउजरेस का रखा है उन लोगों को वापिस चुड़िए हम लोग यहां देश भर में जो परदशन होने मांदलों के तरफ से यहां हम लोग जंतर मंतर पे भी आ रहे हैं बिदोड परजेशन है आप बताएं यहां 370 के खिलाफ हम अपने आवाज उठा सकते हैं लेकिन कश्मीर की जंता ने कर सकते हैं कश्मीर की जंता की उपर कर्फ्यू है कश्मीर की जंता की आवाज दबाने के चालीस हजार हत्यारों से लेस हमारे फौज हमारी सियार की अफिसर रोजवान है तो यह देश को इस तरह आप जोड़ेंगे आपने कश्मीर को तोड़ा है आपने संग्धान की धज्य उड़ा है आपने प्रदेशों का जो राज्यों का जो अधिकार हमारी संग्धान ने दिया है संग्य जो एक धाचा है इंदुस्तान का उसको आपने तोड़ा है और आप कहते हैं कि आप देश की एक्ता चाहते हैं भूदी जी और शाह देश की एक्ता ने फिटिश समाने से ही इन्होंने हमेशा विभाजन वाले नेती चलाए आज भी उस सब मुधान को रहामला करके वो हमारे देश को कमजोर करने वाले नेती चलाए कश्मीर के साथ जो कुछ भी हुआ है मैं समस्ताओं की बहुती अन्नाय हुआ है और पूरे देश के हिसाब से मैं बात करूँ तो बहुत जबरदस खतरनाक संकेत है कश्मीर को धारा 370 से भारत के साथ जोड़ा गया था ये धारा 370 इतिहास की वज़े से एक ऐसा प्रावधान था संभीधान में जो कश्मीर और शेष भारत को जोड़ता था और उसको एकायक खतम कर देना वो भी इस तरीके से बिना कश्मीर के लोगों से कोई बात किये कश्मीर पर एक तरह से कार्फू ठोप करके अपातकाल ठोप करके तो मैंने समझता कि इसका कानूनी माइने क्या है इस पर तो कानून के धरातल पर भी बहस होगी लेकिन कश्मीर के लोगों का जो सेंटिमेंट है मैं समझ सकता हूँ कि आज किस तरह का अलगाओ आज वो उनको महसूस हो रहा है और इसलिए हम लोग तो पर देश में प्रोटेस्ट कर रहे हैं बताने के लिए कि हम कश्मीरियों के साथ है कश्मीर के साथ है दूसरा जिस तरह से कश्मीर जो एक अलग राज हुआ करता था अभी तक हम देश में देख रहे थे कि किसी यूनियन टरिटरी जैसे गोवा एक यूनियन टरिटरी था उसको एक राज्य का दर्जा दिया गया हमने देखा कि कुछ राज्यों को दो राज्यों में बांटा गया जैसे बिहार को जैसे यूपी को जैसे मध्रप्रदेश को या हाल ही में अंध्रप्रदेश को अब कश्मीर को एक आए एक जो एक राज्य था उसको दो यूनियन टरिटरी में तब्दिल कर दिया गया तो मुझे तो लगता है कि बिहार के हर नौजवान को सोचना चाहिए बिहार के हर नागरिक को सोचना चाहिए कि कल अगर रात को नीज से उटने के बाद सुगा अगर आपको पता चले कि बिहार अब एक अलग स्टेट नहीं है उसको भोजपूर और मिथिला और कोशी और मगद चार यूनियन टेरिटरी में बाट दिया गया अगर हमारे यूपी के भाईयों को बहनों को अगर ये पता चले कि उत्तर प्रदेश अब एक अलग राज्य नहीं रहा उसको पुरवांचल, बुंदेल, खंड और हरित प्रदेश जैसे कुछ यूनियन टेरिटरी में बाट दिया गया तो आपको कैसा महसूश होगा यहां से खड़े होकर के सोचना चाहिए कश्मीर के लिए तीन से सत्तर एक रिजर्वेशन जैसा था तो हमारे तमाम S.C.S.T.K. O.V.C. के भाईयों बहनों को जिनको इतिहास की बज़ाए से हमारे देश के सामाजिक बनावट के चलते एक आरक्षन का हक मिला हुआ है कर अगर आज इस तरह से राष्टिय एक्ता के नाम पर कश्मीर का आरक्षन खत्म किया गया तल अगर हमारा सामाजिक आरक्षन भी सामाजिक समरस्टा के नाम पर एक ही एक्ता के नाम पर अगर इसको खत्म कर दिया जाए तो हमें कैसा महसूस होगा यहाँ पर खड़े होकर कि कश्मीर को समझने च्छेह आज जो लोग जश्न मना रहे हैं कि चलो आप कश्मीर में जाकर कर जमीन खरीदेंगे, कश्मीर की जमीन अब हमारे हिस्से में आ जाएगी, तो ये कौन लोग है, इस देश में सिर्फ कश्मीर को जमीन बचाने का हक नहीं था, इस देश के बहुत सारे दूसरे राज्यों को, पहारी राज्यों को अपने जमीन बचाने का हख है इस देश के जो आधिवासी के लिए पंचवी अनुसिची है आधिवासी ओ के लिए ये ये हक है किूंका जमीन आप नहीं ले सकते हैं तो आप समझ ह सकते हैं कि कौन लोग आधिये कश्مीर में जमीन खरीदने का ज़शन मेना रहे हैं जो लोग सुन भद्रमें आदिवासियों की हट्ळा करके उनकी जमीन छीनने पर आमादा है जो लोग झारखन में छोटनाख मूट टेनंसी एक संधल परगणा टेनंसी एक को खतम करके जारखन के आदिवासियों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं गरीवों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं जो लोग फॉरेस्ट एक्ट को रिडाइट करके एक मिलियन से जादा, दस लाग से जादा आदिवासी बनवासियों को जमीन से बेदाखल करना चाहते हैं वैसे ही ये भूमाफिया के लोग होंगे जिन को खुशी हो रही होगी कि अब कश्मीर में हमको जमीन मिल जाएगी मुझे लगता है कि कश्मीर के सवाल को हमें भूमाफिया की दृष्टी से नहीं देखना चाहिए कश्मीर के सवाल को हमें देखना चाहिए देश के लोगकंत्र के हिसाब से देश में संभिधाम के इस प्रिष्टी से इस देश में जो इतना बड़ा देश है बिवित्ता के जरीए ही हम देश को एक रख सकते हैं बिवित्ता को अगर खतम करेंगे उसको अगर बुल्डोजर से रौत देँगे तो देश की एक तब बचेगी नहीं कश्मीरियों को धकेल देंगे भारत से उनको अलगाओं में धकेल देंगे तो जो लोग कह रहे हैं कि अब हम कश्मीर में निपट लेंगे आप नहीं निपट सकते तो आप कश्मीर को आफ जादा आपने दूर धकेल दिया कश्मीरियों को दूर धकेला है और एक भारतिय होने के नाते अंत्रस अंबिधान में आस्था रखने वाले नागरिक के हैसिएत से मुझे इस वक्त काफी दुक है काफी मैं कश्मीरियों का जो मनोस्थिती है मैं उसको समच सकता हूँ मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में हर मजदूर को, हर किसान को, हर नوجवान को, हर जलीद को, हर महिला को, हर आधिवासी को और इस अमबेटकर के समच बिधान में आस्था राकने वाले हर भारतिये नागरी को, इस समय कश्मीर का साथ देना चाहिए और कश्मीर के पक्षमें, लोगतर्जर के पक्षमें आवाज बिलन करनी चाहिए अले कश्मीर को इनसाफ दो, साफ दो, साफ दो अना राट्टिकल 370 वाप सिलाओ, वाप सिलाओ, वाप सिलाओ